आपको बता दे कि गुरुवार करीब बारा बजे का चहरे इस्थित कानपूर पुलिस कमिशनर आफिस कैंपस की पीछे की दिवार अचानक धह गई वहीं दिवार धहने से किनारे खड़ी गाडियां दब गई पुलिस ने नगर निगम की टीम की मदद से मलवा हटाने का कारे सुरू कर दिया है आपको बता दे कि कानपूर में बीते तीन दिनों से रुक रुक कर बारिस हो रही है और दिवारे काफी पुरानी हो चुकी थी काफी समय से दिवार एक तरफ जुग भी गई थी वही गुरुवार को आचानक 25 फिट दिवार का हिस्सा गिर गया दिवार की किनारे खड़ी गाडियां दिवार तूटने से छतिग्रस्त हो गई वही कानपूर पुलिस कमिशनर आफिस की बिल्डिंग जजर भूसित की जा चुकी है ऐसे में नए पुलिस मुख्याले को बनाने की कावायत भी चल रही है इसको लेकर पुलिस के आला अधिकारी कई बार सर्वे भी कर चुके है कई पुलिस कर्भी जान जोखिम में डाल कर पुलिस आफिस में काम करने को मजबूर है Bureau Report, IPN